ये गुजरात का समुद्री तट देश की बहुत बड़ी ताकत है इसलिए यहां की समुद्री सीमा भारत विरोधी शडियंत्रों का सबसे जादा सामना करती है कच के इसी छेत्र में भारत की अखंडता का उद्गोश करती इस सर्क्रिक भी है अतीत में इस छेत्र को रनभूमी बनाने की कोशिसे भी हुई देश जानता है सर्क्रिक पर दुश्मन की नापाग नजरे कप से टीकी है लेकिन देश निश्चिन्त भी है क्योंकि सुरक्षा में आप तैनात है दुश्मन को भी पता है 1971 के युद में किस तरह आपने मुहतोर जवाब दिया था इसलिए हमारी नेवी की मौजूद्गी में सर्क्रिक और कच्छ की कच्छ की तरफ अब कोई आँख उठाने की भी हिम्मत नहीं करता है साथियों आज देश में एक ऐसी सरकार है जो देश की सिमा के एक इंच से भी समझोता नहीं कर सकती एक समय था जब डिप्लोमसी के नाम पर सरक्रीक को चल से हड़पने की पॉलिसी पर काम हो रहा था मैंने तब गुजरात के मुख मंत्री के रूप में भी देश की आवाज को बुलंद किया था और इस शेत्र में आज मैं पहली बार नहीं आया मैं इस शेत्र से परिकित रहा हूं कई बार आया हूं बहुत आगे तक जाकर के आया हूं इसलिए आज जब हमें जिम्मेदारी मिली हैं तो हमारी नीतियां हमारी सेनाओं के संकल्पों के हिसाब से बनती है हम दुश्मन की बातों पर नहीं हमारी सेनाओं के संकल्पों पर फरोसा करते हैं साथियों 21 सदी की जरुतों को देखते भी है आज हम अपनी सेनाओं को हमारे सुरक्षा बनों को आदुनिक संसाधनों से लेज कर रहे हम हमारी सेनाओं को विश्वकी सबसे आदुनिक मिलिटरी फोर्सिस की कतार में खड़ा कर रहे हमारे इन प्रयासों का अधार है रक्षा अक्षेत्र में आत्म निर्भर भारत अभी कुछ ही दिन पहले यही गुजरात के वड़ोधरा में सीट टू नाइन फाइव फैक्टरी का उगाटन हुआ है आज विक्रांच जैसा मेड इन इंडिया एरक्राप एरक्राप केरियर देश के पास है आज भारत में अपनी सब्मरीन बनाई जा रही है आज हमारा तेजस फैटर प्लेन वायू सेना की ताकत बन रहा है हमारा अपना फिप जनरेशन फाइटर फाइटर एरक्राप बनाने का काम भी शुरू हो चुका है पहले भारत की पहचान हतियार मंगाने वाले देश की थी आज भारत दुनिया के कीतने ही देशों को डिपेंस उपकरण एक्सपोर्ट कर रहा है पिछले दस वर्सों में हमारा रक्षा निर्याप तीस गुना बढ़ गया है साथियों सरकार के इस वीजन को सफल बनाने में हमारी सेनाओं और सैन्य बलों के सैयोग की भी बड़ी भूमी का है हमारे सुरक्षा बलों की बहुत बड़ी भूमी का है मैं देश की सेनाओं को मैं देश के सुरक्षा मलों को बढ़ाई दूंगा कि उन्होंने पाँच हजार चे अधिक सैन्य उपकरोग की लिस्ट बनाई है जो वो अब विदेश से नहीं खरी देंगे इससे सैन्य छेत्र में आत्म निर्बर बारत ब्यान को नई गती भी मिली है साथियों आज जब न्यू एज वार्फेर की बात होती है तो ड्रोन टेकनोलोजी उसका एक एहम टूल बन गही है हम देख रहे हैं युद्ध में शामिल देश आज ड्रोन टेकनोलोजी का जम कर इस्तेमाल कर रहे हैं ड्रोन से निगरानी हो रही हैं ड्रोन से खुपिया जानकरी जुटाई जा रही हैं किसी व्यक्तिया जगर की पहचान करने में ड्रोन का उप्योग हो रहा है ड्रोन सामान पहुंचाने में मदद कर रहे हैं ड्रोन का इस्तवाल हथियार के रुप में भी हो रहा है इतना ही नहीं ड्रोन पारंपारिक एड़ डिफेंस के लिए भी चुनोती बन करके उभर रहा है ऐसे में भारत भी ड्रोन टेकनोलोजी की मदद से अपनी सेनाओं को अपने सुरच्छाबलों को ससक्त कर रहा है सरकार आज तीन सेनाओं के उप्योग में आने वाले प्रिडेक्टर ड्रोन खड़ीद रही है ड्रोन के इस्तमाल से जुड़ी स्ट्रेटेजी बनाई जा रही है और मुझे खुची है कि कई भारतिय कंपनियां पूरी तरह से स्वदेशी ड्रोन बनाने में भी लगी है साथियों आज युद्ध की प्रक्रूति बदल रही है आज सुरक्षा के विशेवी नए नए पनपते जा रहे है वविश्च की चुनोतियां और जटील होंगी इसलिए बहुत जरूरी है कि तीनों सेनाओं की च्छमताओं को हमारे सुरक्षा बलों की च्छमताओं को एक दूसरे से जोड दिया जाए और खास करके हमारी तीनों सेनाओं के लिए उनका प्रदर्शन इस जोडने के प्रयास के कारण उनका सामर्थ कई गुना बहतर हो जाएगा और मैं कभी कभी कहता हूँ कि एक आर्मी एक आईरफोर्स और एक नेवी हमें एक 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 नजर आते हैं लेकिन उनका जब सही उकता भ्यास होता है तो एक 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 नहीं एक सो ग्यारा नजर आते सेनाओं के आधूनी करण की इसी सोच के साथ चीफ अप डिफेंस स्टाफ सीडियेस की न्यूकती की गई इसने देश की सेनाओं को मजबूत करने में बड़ी भूमिका ने भाई अब हम इंटीग्रेटेड थियेटर कमांड की दिशा में बढ़ रहे हैं इंटीग्रेटेड थियेटर कमांड के लिए एक ऐसा मकणिजम तयार कर लिया गया है जिससे सेना के तीनों अंगों के बीच और बहतर तालमेल होगा साथियों हमारा संकल्प है नेशन फर्स्ट राष्ट्र प्रथम राष्ट की सुरुवात उसकी सीमाओं से होती है इसलिए बॉर्डर इंफ्रासेक्टर का विकास देश की सबसे बड़ी प्राफिक्ताओं में बियारों ने 80,000 किलोमेटर से ज़्यादा सड़क का निर्माण किया है लगदाक और अनुआचल प्रदेश के में में भी रणनितिक रूप से महत्वपून सड़के बनाई गई है पिछले 10 वर्षों में बियारों ने 400 के आज़ पास बड़े पूल बनाए है आप जानते हैं देश के सबसे दूर दराज के इलाकों में आल वेदर कनेक्टिविटी के लिए हमारी सेनाओं के लिए टनल कितनी महत्वपून है इसलिए पिछले 10 वर्षों में अटरल और सेला जैसी सामरीत महत्वप की अनेकों बड़ी स्वरंगों का निर्मार पूरा किया है बियारो देश के अलग-अलग हिस्सों में टनल बनाने के काम को तेज गती से पूरा कर रहा है चाथियो हमने सीमा वर्ति गाउव को आखरी गाउव मानने की सोच भी बदली है आज हम उन्हें देश का प्रतम गाउं कहते हैं आखरी गाउं नहीं हो प्रतम गाउं vibrant village योजना के तहत देश के प्रतम गाउं का विकास किया जा रहा है vibrant village यानि सीमा पर बसे ऐसे vibrant गाउं जहा वाइबन भारत के प्रतम दर्शन हो हमारा देश का तो ये विशेश सौभाग्य है कि हमारे जादातर सिमावर्ती इलाकों को प्रकृती ने विशेश आशिरवाद दिया है महाँ परियटन के अपार संभावना है हमें उसे तरास्ता है निखार रहा है इसके जरिये इन गावों में बसे नागरिकों का जीवन बहतर होगा उन्हें नए अवसर मिलेंगे वाइबरन बिले जब भियान के जरिये हम यह होता देख रहे हैं आप भी के हैं आसपास के जो दूर दराज के आखड़ी गाउं कहे जाते से जो आज पहले गाउं है वहां सीविड का काम आपकी नजरों के सामने तेजी से बढ़ रहा है बहुत बड़ा आर्थीत नया है छेत्र खुल रहा है यहां मैंगरोज के पीशे एक बड़ी ताकत हम लगा रहे हैं वो देश के परियावरण के लिए तो बहुत सुनर आवसर है लेकिन इप मैंगरोज के जो जंगल तयार होंगे वो यहां के टुरिस्टों के लिए और जैसे धोर्डों में रणोत्सव ने पुरे देश और दुनिया को आकर सिद किया है देखते ही देखते ही यह इलाका टुरिस्टों का स्वर्ग बनने वाला है आपके आखों के सामने बनने वाला है साथियों इस वीजन को आगे बढ़ाने के लिए हमारी सरकार के मंत्री भी सीमा वर्ती वाइबरेंट विलेज में जा रहे हैं आज वो वाइबरेंट विलेज में रुखते हैं जहां जादा से जादा समय बिताते हैं ऐसे में देश के लोगों में भी इन गावों को लेकर आकर संग बढ़ रहा है उत्सुता बढ़ रही है साथियों राष्टिय सुरक्षा के साथ एक और पहलू जुड़ा हुआ है जिसकी उतनी चर्दा नहीं होती यह हैं बॉर्डर टुरिजम और इसमें हमारे कच के पास अपार संभावनाएं हैं इतनी सम्रिद्ध विरासत आकर्शन और आस्ता के इतने अधूत केंद्र और प्रकृती के अधूत देन गुजरात वैंक कच्छ और खंभात की खाड़ी के मैंगरो फोरेस्ट बहुत महत्वप्रून है गुजरात के समुद्री तटों पर समुद्री जीओं और वनुस्पत्यों का पूरा इको सिस्टिम है सरकार ने भी मैंगरों के जंगलों के विस्तार के लिए कई कदम उठाए है पिछले वर्स लौंच की गई मिश्टी योजना पर सरकार तेजी से काम कर रही है साथियों यूनेश को वर्ल हेरिटेज साइट में हमारा धोला विरा ये भी शामिल है और वो तो हमारे देश के हजारों साल के सामर्थ की पहचान है धोला विरा में सिंदू गाटी की सब्यता के अवसेज बताते हैं कि हजारों वर्ष पूर्व वो शहर कितने व्यवस्ति तरीके से बसा हुआ था यही गुजरात के समुद्रिक से थोड़ी दूरी पर लोथल जैसे व्यापारी केंद्रों ने भी एक समय में भारत की समुरुद्धी के अध्याय लिखे लगपत में गुरु नानक देवजी की चरण रज है कचका कोटेश्वर महदेव मंदीर हो माता आचा पुरा का मंदीर हो काला डुंगार पहडी पर भगवान दत्राय त्रहिका साक्षाद दर्शन होता हो या फिर कचका रण उच्छव या सरक्रिक को देखरे का उच्छा कचके एक जिले में ही परियतन का इतना पोटेंशल है कि टुरिस्ट को पूरा हफ्ता भी कम पड़ जाए उत्तर गुजरात की सीमा पर नडा बेट में हमने देखा है कि कैसे बॉर्डर टुरिजम लोगों में छाया हुआ है हमें ऐसी ही और संभावना को सातार कर रहा है जब ऐसे स्थानों पर देख के अलग-अलग हिस्सों से परियतक आते हैं वो भारत के वो दो हिस्से आपस में कनेक्ट हो जाते हैं वो परियतक अपने साथ राष्ट्य एक्ता का प्रभाह लेकर आता है और राष्ट्य एक्ता की उर्जा लेकर जाता है और यहां एक भारत से इस भारत की भावना को जिवन्त कर देता है अपने छेत्र में जाकर के भी कर देता है यही भावना हमारी राष्ट्य सुरक्षा का मजबुत आधार तयार करती है इसलिए कच्छ और दूसरे सिमावर्ती इलाकों को हमें विकास के नए मुकाम तर्क लेकर जाना है जब हमारे सिमावर्तिक छेत्र विक्सित होंगे वहां सुविदाय होंगी तो इससे यहां तैनाध हमारे जवानों का लाइफ एक्पिरिस भी बहतर होगा साथ्यों हमारा राष्ट जीवन्त चेतना है जिसे हम माँ भारती के रुप में पूजते हैं हमारे जमानों के तप और त्याक के कारण ही आज देश सुरक्षित है देशवासी सुरक्षित है सुरक्षित रास्त ही प्रगति कर सकते हैं इसलिए आज जब हम विक्सित भारत के लक्ष की और इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं तो इसमें आप सब इस स्वप्ण के रक्षक है आज हर देश वासी अपना शत प्रतिशत देकर रास्त के विकात में अपना योगदान दे रहा हैं क्योंकि उसे आप पर भरोसा है मुझे विश्वास है आपका ये शावरिय इसी तरह भारत के विकात को बल देता रहेगा इसी विश्वास के साथ आप सबको एक बार फिर दिपावली की हारदिक शुपकामनाएं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की वारत माता की वन्दे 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 प्रण विलेज अभ्यान नी सिध्यों विशे वड़ा प्रधा नरेंद्रमोधी ये वाद करी आज साथे जो बोल्डर टुरिजम नी पन तिमने वाद करी तो देशनासी रक्षा दड़ए 5000 करणों नी माहीती आपी तेवु पिय मोधी जणाविऊ रक्षक्षेत्र मात्म निर्भर भारत बनाववू आपनों सपनों तेवु नरेंद्रमोधी जणाविऊ तरे हवे भारत हथियारों नी निकास करतू होवानी पन वाद करी जवानों ने मिठाय खवलावी ने वड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी उजवनी करी तो वड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी अग्यार मी वकत जवानों साथे दिवाडी नी उजवनी करी असाथेज 500 वर्ष बाद अयोध्यमा दिवाडी नी उजवनी थाई होवानू पाण वड़ा प्रधाने जणावियू तो बियसेफ ना जवानों साथे दिवाडी नी दामधुम पुर्वग वड़ा प्रधानी उजवनी करी तो आपनों संकल्प छे राष्ट्र प्रथाम तेवू वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिये जणावियू दर्या काठानी सिमाओ सवथी वदू आतन क्योंने लड़ता पिल्ष देशना सुरक्सा दड़ो ए 5000 उपकरणू निमाहीती आपी रक्षाक्षेत्रम आत्म निर्भल भारत बनाववू आपनों लक्षे होवानू वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिये जणावियू तर्यावे भारत हत्यारोंनी निकास करेशे तिवू पन वड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिये तिमना संबुधनमा जणावियू तो वड़ा प्रधान नरेंद्रमोदी अग्यार मी वक्त जवानों साथी दिवाडी नियुजवनी करी 500 वर्ष बाद अयोध्यामा दिवाडी नियुजवनी करा होवानों पन वड़ा प्रधाने जनाप्यू तो आसाथेज वाइबरंट विलेज प्यान नी पन वड़ा प्रधान नरेंद्रमोदी ये वाद करी वाइबरंट विलेज प्यान नी सिद्धियो विशे वड़ा प्रधान ने वाद करी तो बॉडर टुरीजम नी पन तिमने वाद करी तो आ साथे श ऐयोध्याने याद करीने पांचो वर्ष बाद ऐयोध्यामा दिवारी नी उजमनी थाई होवानू बड़ाप्रधान नरिंद्र मोदी जणावियो तो BSF ना जवानों साथे पियाम मोदी दिवारी उजमनी करी जवानों ने मिठाई खवडाबी ने दिवाडी नी उजवनी धामधुम पुर्वक करी तर्य अज्यार मी वखत जवानों साथे पियम मोदी दिवाडी उजवी तो 500 वर्षु बाद अयोध्यामा दिवाडी नी उजवनी थाई होवानू वड़ाप्रधान नरेंद्र मोदी ये तिमना सम्भूधन मत जणाप्यू तो बियसेफ ना जवानों साथे वड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी ये दिवाडी नी उजवनी करी दिवाडी नी शुब कामना उपाटवी तो वड़ा प्रदान नरेंद्र मोधी अग्यार मी वकत जवानों साथे दिवाडी नी उजवनी करी पांसो वर्ष बाद अयोध्या मा दिवाडी नी उजवनी थाई होवानू पाल बड़ा प्रधान मोधी ये तिमना सम्भूधन मजणावियो जवानों ने मिठाय खबडावी ने दिवाडी नी उजवनी करी